Hello friends welcome to EDU TERIA. मैं प्रवीण कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं और सबसे पहले आप सभी को स्वतंत्रता दिवस के इस विशेष अवसर पर ढेर सारी शुभकामनाएं एवं बधाइयां। और उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग जो हैं स्वस्थ होंगे इस कोविड की परिस्थितियों में और अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए प्रयासरत भी होंगे। चलिए कुछ बातें करते हैं। आ, सबसे पहले तो जो lockdown की परिस्थितियां बनी थी प्रारंभिक चरण में, तो थोड़ा सा वो दौर ऐसा लगा था कि 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन की बात है, धीरे धीरे सब कुछ बहुत जल्दी सामान्य हो जाएगा। लेकिन बहुत जल्दी सामान्य नहीं हो पाया और यूँ कहें कि आज भी पूरी तरह से सामान्य नहीं हो पाया, क्योंकि अभी मैं थोड़ी देर पहले जो है झंडोत्तोलन में भाग लिया तो वहाँ भी सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करना, मास्क लगाना, इस तरह की चीज़ें ये दर्शाती हैं कि हम लोग के लाइफ में काफ़ी कुछ बदलना बदलना पड़ गया है या बदलाव आ गया है। इस तरह की परिस्थितियाँ बन गई हैं कि हर जगह जो जहाँ है वहीं अपने आप को इस वर्तमान परिस्थितियों के साथ जो है मैनेज करने का प्रयास कर रहा है। लेकिन ऐसा नहीं है कि इस परिस्थितियों में जो है हम लोग निराशा के जीवन को जिएं। ज़रूरत है कि उम्मीद भरी किरणें जो है हमेशा मन में बनी रहनी चाहिए और अच्छे कार्यों के प्रति और अच्छे तरीके से कार्य करने के प्रति समर्पित रहने चाहिए और करना भी चाहिए। बात करें तो हम लोगों ने भी EDU TERIA के माध्यम से एक प्रयास किया था होमवर्क सीरीज़ का, क्योंकि हम लोगों को लगा कि 10-15 दिन के ये कोविड सिचुएशन आई है तो क्यों ना घर बैठे जो छात्र हैं उनको कुछ हेल्प किया जाए। लेकिन जब उस श्रृंखला में हम लोग आगे बढ़े तो धीरे धीरे ये परिस्थितियाँ बढ़ती गई और आज नतीजा ये है कि हम लोगों ने कोविड के इस दौर में काफ़ी कुछ अच्छा अचीव करने का प्रयास किया है। और इस दौरान हम लोगों ने जो है सेल्फ स्टडी और जो एक सहयोगी स्टडी थी जिसमें आप लोग घर बैठे बैठे तैयारी कर सकते थे, उसको हम लोगों ने काफ़ी हद तक प्रोत्साहित करने का प्रयास किया था और इसका एक बहुत अच्छा परिणाम भी निकला। बहुत सारे पॉजिटिव कमेंट्स भी आते हैं कि हाँ आप लोगों ने बहुत अच्छा काम किया। तो हमारी पूरी टीम को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ जिन्होंने इस कठिन समय में जो है छात्रों के हित में जो है कुछ कार्य करने का जो है अवसर मिला तो उससे पीछे नहीं हटे और उन्होंने बढ़ चढ़ करके जो है इसमें कार्य किया और काफ़ी अच्छा कार्य किया। क्योंकि मैं भी एक छात्र होने के नाते अगर मैं सोचूं तो मुझे लगता है कि ये सब चीज़ें जो है एक स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो जाती हैं और उनको स्टडी से जोड़ के रखने के लिए, कंटिन्यूटी के साथ पढ़ाई करने के लिए प्रेरित करती हैं। अभी फ़िलहाल अगर बात करें तो जो कुछ वैकेंसी है जैसे मेंस होने वाले हैं एसआई के, ईएसआई के जो है वो प्रीलिम्स होने वाले हैं। इसके अलावा एसआई के फिर से जो है पीटी के वैकेंसी आ गए हैं। इसके अलावा हर राज्य से संबंधित कुछ न कुछ पीसीएस और अन्य सेवा से संबंधित एग्ज़ाम जो है वो पेंडिंग है और वो आने वाले समय में आयोजित किए जाने वाले हैं। तो उन सभी एग्ज़ाम के लिए जो है ये होमवर्क सीरीज जो है वो काफ़ी उपयोगी रहा। इसके अलावा आने वाले सिक्सटी सिक्स बीपीएससी पीटी के लिए भी ये काफ़ी उपयोगी है और यहाँ से आप उसकी तैयारी जो है वो कर सकते हैं। फिलहाल एसआई वैकेंसी को लेकर के बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किए कि सर अभी जो एसआई की वैकेंसी आई है, उसके संबंध में कुछ गाइडलाइन दें। तो मैं इसके लिए एक फुल वीडियो बनाऊंगा, लेकिन फ़िलहाल आज पंद्रह दिवस के अवसर पर मैं बताना चाहता हूं कि हमारी टीम EDU TERIA ने जो इस lockdown के इस गंभीर परिस्थितियों के बीच में जो है कितना अच्छा और कितना सराहनीय कार्य किया है, तो उसको मैंने एक ग्राफ में नोट किया है। तो आइए उस ग्राफ को देखते हैं और हम लोगों ने इस दौरान जो है क्या किया है, तो इसको ग्राफ के माध्यम से मैं आप लोगों के बीच रखना चाहता हूँ। आइए देखते हैं।
ये टीम EDU TERIA के द्वारा lockdown की परिस्थितियों के बीच किए गए कार्यों का मूल्यांकन या चार्ट है। इस चार्ट को देख करके आपको काफ़ी कुछ समझ में आएगा और आगे के भी कुछ प्लान हैं उसको भी मैं डिस्कस करूंगा। इस पेज को देख करके आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। मुझे काफ़ी अच्छा लगा कि इस तरह से हम लोगों ने जो है अपने कार्यों को एक अरेंज किया है ताकि आपको समझ में आ सके कि हम क्या कर रहे हैं। और इसका एक मूल उद्देश्य ये भी है कि जो स्टूडेंट इस TEST SERIES में रेगुलर नहीं हो पाए थे उनके लिए एक चार्ट है कि वो प्रीवियस टेस्ट को हमारे दे सकते हैं और होमवर्क सीरीज से जुड़ सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि टीम EDU TERIA के द्वारा जो lockdown की परिस्थितियों में किए गए कार्य। हम लोगों ने सबसे पहले मॉडर्न हिस्ट्री के टेस्ट स्टार्ट किए थे होमवर्क सीरीज में। 17 मार्च को स्टार्ट किया था, जो कि 4 अप्रैल तक चला था। 17 मार्च को एक्चुअली lockdown तो नहीं लागू किया गया था, लेकिन जितने भी शैक्षणिक संस्थान थे, जो एजुकेशनल सेंटर्स थे, उनको बंद कर दिया गया था। तो उसके कारण हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया था lockdown से पहले ही। और 17 मार्च से लेकर के 4 अप्रैल तक हम लोगों ने लगातार 19 दिन जो है वो चलाए थे मॉडर्न हिस्ट्री के, और पूरे मॉडर्न हिस्ट्री के चैप्टर को कंप्लीट किया था। तो आप हमारे टेलीग्राम पे जाइएगा तो ये पूरे के पूरे 17 मार्च से लेकर के 4 अप्रैल के बीच में अगर आप चेक करेंगे तो पूरा मॉडर्न हिस्ट्री आपको मिल जाएगा। इसमें मोर देन 400 जो है हम लोगों ने क्वेश्चन आंसर और बहुत सारे पीडीएफ जो है प्रोवाइड किए थे। मॉडर्न हिस्ट्री समाप्त होने के बाद हम लोगों ने 6 अप्रैल से शुरू किया था इंडियन पॉलिटी, जो कि 6 अप्रैल से लेकर के 22 अप्रैल तक चला था, और फिर हम लोगों ने इसे 17 दिन तक चलाया और इसमें भी लगभग 375 से अधिक क्वेश्चन जो है हम लोगों ने प्रोवाइड किए थे। फिर उसके बाद हम लोगों ने एंशिएंट हिस्ट्री को शुरू किया था। एंशिएंट हिस्ट्री जो है वो 6 अप्रैल से लेकर के 22 अप्रैल तक चला था, जो कि 14 दिन, और इसमें भी लगभग हम लोगों ने 300 से अधिक क्वेश्चन प्रोवाइड किए थे। उसके बाद वर्ल्ड ज्योग्राफी जो है टीम EDU TERIA के द्वारा चलाया गया था, जिसमें 10 मई से लेकर के 24 मई तक चलाया गया और 275 से अधिक क्वेश्चन जो है इसमें भी प्रोवाइड किए गए। इसमें हम लोगों ने करंट अफेयर्स का भी एक होमवर्क सीरीज चलाया था, जो कि काफ़ी पॉपुलर रहा था और काफ़ी लोगों ने इसको पसंद किया था। ये हम लोगों ने 28 मई से लेकर 17 जून तक चलाया और इसमें मूल रूप से हम लोगों ने पिछले एक वर्ष के जितने भी मंथली करंट अफेयर्स थे उसको मंथ बाय मंथ करके हम लोगों ने क्वेश्चन के रूप में दिया, पीडीएफ के रूप में दिया। इसके अलावा जो है न केवल इसे मंथ वाइज दिया, बल्कि इसमें एक लास्ट में जो है हम लोगों ने 50-50 क्वेश्चन के भी TEST SERIES जो है लिए ताकि आपके प्रैक्टिस को किया जा सके। तो करंट अफेयर्स अगर आप तैयार करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर जा करके आप 28 मई से लेकर के 17 मई तक के क्वेश्चंस को बना लीजिए, काफ़ी हद तक आपकी तैयारी हो जाएगी। अभी रिसेंटली जो हम लोगों ने TEST SERIES समाप्त किया है होमवर्क सीरीज़ में, वो है मिडेवल हिस्ट्री का, और जो कि हमारा जो है वो 29 जून से लेकर के 1 अगस्त तक चला है और पूरे 29 दिनों में हम लोगों ने लगभग 650 क्वेश्चन को कवर करने का प्रयास किया है। तो काफ़ी लंबा सीरीज चला, लेकिन काफ़ी अच्छा और काफ़ी हेल्पफुल रहा। और रिसेंट में जो हमारा टेस्ट सीरीज चल रहा है वो चल रहा है हम लोगों का इन्वायरमेंट सेक्शन, पर्यावरण सेक्शन से चल रहा है। तो टेलीग्राम पे आइए, हम उसको भी दिखाएंगे। लेकिन आइए इसमें कुछ और बातें हैं जिसको हम लोग देखते हैं। आइए सबसे पहले हम मैं आपको ये बताता हूँ कि ये जो आप चार्ट देख रहे हैं, इसमें हमने दिल रेड कलर का ये जो चार्ट दिख रहे हैं, ये एक ऐसा भी दिन था जिस दिन लगभग पैंतालीस हज़ार छः सौ चौंतीस स्टूडेंट्स ने एक ही दिन में जो है टेस्ट दिए थे। 24 घंटे के अंदर एक बार में इतने स्टूडेंट्स ने टेस्ट दिए। इसमें से लगभग पैंसठ प्रतिशत ऐसे स्टूडेंट रहे जो कि आ, मतलब जो है उन्होंने रेगुलर वे में जो है वो होमवर्क सीरीज और टेस्ट देने का कार्य जो है किया है। कुछ लोग इसमें आते जाते रहे, जैसे आज का टेस्ट दिया, कल का नहीं दिया, फिर परसों का, लेकिन मैक्सिमम लोग जो है वो रेगुलरली इसमें टेस्ट में पार्टिसिपेट करते रहे हैं। जिन्होंने रेगुलरली इस टेस्ट सीरीज़ को बनाया होगा, पार्टिसिपेट किया होगा, अभी वो काफ़ी हद तक कॉन्फिडेंट होंगे और बहुत अच्छी तैयारी उनकी हो गई होगी। बात करें नाइन्टी डे, नाइन्टी डेज़ lockdown का जो है वो यूटिलाइज़ किया गया, यानी lockdown की जो परिस्थितियाँ थी तो उसमें काफ़ी लोग विचलित थे, लेकिन हम लोगों ने लगभग उसके 90% को स्टूडेंट्स हित में उपयोग करने का कार्य किया। तो ये हम लोगों की एक अचीवमेंट रही। और पूरे अगर हम पैंतालीस हज़ार छः सौ चौंतीस में से बात करें तो लगभग बीस हज़ार पाँच सौ ऐसे स्टूडेंट्स रहे जो रेगुलरली जो है हमारे चैनल को फॉलो करते रहें, हमारे होमवर्क सीरीज़ को फॉलो करते रहें। तो इनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा ये होमवर्क सीरीज़। और हमारी शुभकामनाएं सब लोगों के साथ है। जिन लोगों का छूट गया है तो वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर जा कर के इसको जो है फिर से देख सकते हैं। आइए फिर इस, इस आंकड़ों को देखते हैं। इस दौरान हम लोगों ने 127 से अधिक जो है वो क्यूज़ क्रिएट किए हैं, 90 से अधिक पीडीएफ जो है अपलोड किए गए हैं और 50 से अधिक जो है वीडियोस जो है यूट्यूब पर अपलोड किए गए हैं इस lockdown के परिस्थितियों के बीच में। तो यानी ये जो lockdown का लगभग 100 दिन का समय हो चुका है, बीत चुका है, उससे अधिक का समय बीत चुका है। इस दौरान हम लोगों ने कई सब्जेक्ट के होमवर्क सीरीज़ और कई पीडीएफ, कई जो है वीडियोस फ्री में अवेलेबल कराए हैं। आशा यही है कि हम लोगों ने जो एक नकारात्मक जो एक माहौल बना हुआ था lockdown की परिस्थितियों के बीच, एक मानसिक रूप से जो है लोग परेशान थे, उस परिस्थितियों के बीच कुछ हद तक ज़रूर हमारे इस प्रयास ने स्टूडेंट्स के हित में कार्य किया है। तो शायद वो इस होमवर्क सीरीज़ को लेकर के सकारात्मक हुए होंगे। और दूसरी तरफ अभी वर्तमान में भारत सरकार द्वारा आत्मनिर्भर भारत की बात की जा रही है, तो हमारा भी प्रयास यही है कि लोग अपने घर में रह करके जो है पढ़ाई को जारी रखें, आत्मनिर्भर बने। सेल्फ स्टडी जो है वही अपने आप में आत्मनिर्भरता को प्रस्तुत करता है। आपके पास यूट्यूब चैनल से लेकर के और पीडीएफ से लेकर के वेबसाइट है जहां से आप हेल्प ले सकते हैं और हेल्प लेने के साथ बुक का सहयोग लेते हुए आप अपने पढ़ाई को जारी रखिए। ये हमारे लिए जो है सबसे महत्वपूर्ण रहेगा। तो इसके लिए जो है EDUTERIA होमवर्क सीरीज़ जो है आपके साथ निरंतर बना रहेगा। और जो तीन चार पाँच सब्जेक्ट बचे हुए हैं, जैसे साइंस के कुछ सब्जेक्ट हैं, इंडियन ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स का सब्जेक्ट बचा हुआ है, आगे का टारगेट हमारा वही है कि हम लोग उसी को समाप्त करेंगे। तो चलिए अब हम लोग थोड़ा सा देखते हैं कि कैसे हम लोग जो है हमारे इस टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं।
और टेलीग्राम चैनल पे अगर आप ये पुराने वाले आपके मिस हो गए हैं तो कैसे जा कर के आप इन सभी को फिर से देख सकते हैं, बना सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं या फिर दोबारा आप इसको बना करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे, चलिए इसको देखते हैं। सबसे पहले आप प्ले स्टोर से टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड कर लें और टेलीग्राम को जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको एक सर्च बटन दिखेगा। इस सर्च बटन पे जा कर के क्लिक करना है और क्लिक करने के साथ यहाँ पर आपको EDUTERIA TEST SERIES लिख करके सर्च करना है ताकि आपका जो है ये चैनल आ जाए। तो EDUTERIA TEST SERIES करके कई चैनल बनाए गए हैं जो कि हमारे द्वारा तो नहीं बनाए गए हैं, लेकिन कई लोगों ने बना करके रखे हुए हैं। तो आप EDUTERIA TEST SERIES को खोलेंगे और EDUTERIA TEST SERIES जब खोलेंगे तो इस EDUTERIA TEST SERIES में लगभग एक लाख पैंतालीस हज़ार सब्सक्राइबर जो है वो मौजूद हैं। तो इसको आप यहाँ पे ज्वाइन बटन होगा, उस ज्वाइन बटन के साथ ज्वाइन कर लेंगे। जैसे ये टेस्ट दिख रहा है आपको, तो इस टेस्ट को आप जैसे यहाँ खोलेंगे तो होमवर्क सीरीज़ में इस तरह से आपको क्वेश्चंस दिए जाएँगे और क्वेश्चंस को आप उस तरह से बना सकते हैं, उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये गूगल के थ्रू आपको खुलता है और यहाँ पर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो गूगल के माध्यम से जो प्रैक्टिस होता है उसको आप कर सकते हैं। अब जैसे ये आपका आया तो यहाँ पे आपको क्वेश्चंस हैं और क्वेश्चन का आंसर इसमें फिल करना है कि आप जो क्वेश्चन आपको सही लगेगा उसको फिल करते जाना है और फिल करने के बाद लास्ट में क्या करना है, सबमिट करना है। जैसे ही सबमिट करेंगे तो आपका पूरा यहाँ पे स्कोर, व्यू स्कोर करेंगे तो आपका पूरा रिजल्ट जो है यहाँ पे दे देगा कि आपने कितने क्वेश्चन सही बनाए हैं, कितने गलत बनाए हैं और क्या सही उत्तर होगा, ये सारी चीज़ें इसमें बता दी जाएँगी। तो इस तरह से भी हमारा चला है बाद का टेस्ट सीरीज। लेकिन प्रारंभिक टेस्ट सीरीज़ की बात करें तो वो प्रारंभिक टेस्ट सीरीज जो है वो हमारा EDUTERIA पे अगर आप चाहते हैं तो अलग ढंग से थोड़ा पीडीएफ फॉर्म में चला था। अब जैसे मैंने वहाँ बताया कि मार्च से ही चल रहा है, तो आप पीछे जैसे स्क्रॉल करके जाएँगे तो ये मंथ आपको यहाँ पे लिखते जाएगा कि आप आ, कौन से मंथ का जो है आप पीछे जा रहे हैं, कितना डेट तक जा रहे हैं। यहाँ पे डेट आपको मेंशन हो रहा है ऊपर में, तो इस डेट को आप देखते चलेंगे। और आप अगर मान लिए हम थोड़ा पीछे जाते हैं, आ, मार्च के ही क्रम में जाते हैं ताकि आपको दिखा सकें कि कैसे हम लोगों ने मार्च से ही शुरू कर दिया था। तो चूँकि हमारे इसमें काफ़ी पीडीएफ होंगे, इसलिए होंगे क्योंकि हम लोगों ने काफ़ी लंबा शेड्यूल चलाया था इसको, और मार्च से लेकर के अभी अगस्त आ गया और अगस्त में भी हम लोग कंटिन्यूटी के साथ ही बने हुए हैं और आने वाले समय में भी बने रहेंगे। जैसे हम लोग ये मार्च में आए हैं तो ये हम लोगों का क्या था, यहाँ पे जैसे देखिए आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि हम लोगों ने एक वीडियो का लिंक दिया हुआ है और उस वीडियो के लिंक के नीचे जो है हम लोगों ने यहाँ पे दिया हुआ है कि आ, किस चैप्टर को पढ़ना है, किस चैप्टर के बारे में यहाँ दिया गया था, और फिर उसके नीचे जो है आपको ये प्रैक्टिस करने के लिए सेट दिया गया है। जैसे ही इसको ओपन करेंगे तो आपको पूरा साफ-साफ दिखेगा कि क्या क्वेश्चन पूछा गया था, क्या टिक करना है, और इस क्वेश्चन के साथ-साथ ये पीडीएफ फॉर्म में आपको लास्ट में जो है आंसर भी प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पर आंसर आपको दिया गया है जिससे आप मिलान कर सकते हैं कि आपने कितने सही बनाए हैं। और उसके अलावा यहाँ पर पीडीएफ भी उसका अवेलेबल करा दिया जाता था ताकि आप दोस्तों के बीच में शेयर कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि इस पीडीएफ सबको एटी एट हज़ार यानी अट्ठासी हज़ार, पचासी हज़ार लोगों ने देखा है। कुछ पीडीएफ ऐसे भी हैं जिनको एक लाख से अधिक लोगों ने भी देखा है। तो इस तरह से जो है ये काफ़ी हेल्पफुल रहे हैं। अगर आपने इसको मिस कर दिया है तो आप पीछे जा कर के स्क्रॉल करके आप पिछले हमारे जितने भी TEST SERIES हैं उन सबको देख सकते हैं, उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये मई का है इसलिए ज्योग्राफी चल रहा है। जब मार्च में आइएगा तो इसमें आपको मॉडर्न हिस्ट्री मिल जाएगा। तो जैसे जैसे हमारा TEST SERIES आगे बढ़ा है, स्क्रॉल करके आप इसके पहले दिन से लेकर के अभी तक के सारे चीज़ों को देख सकते हैं। तो आप सबसे पहले इससे करने के लिए EDU TERIA TEST SERIES हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, जिसमें एक सौ पैंतालीस हज़ार से अधिक स्टूडेंट जुड़े हुए हैं। तो इस स्टूडेंट्स की श्रृंखला में आप भी जुड़ जाइए अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं, और जुड़ चुके हैं तो आप रिवीजन ज़रूर करते रहिए। और आने वाले सीरीज़ में हम, मैं बता दूं कि अब साइंस की सीरीज़ शुरू होने वाली है। तो जैसे ही इन्वायरमेंट सेक्शन ख़त्म होगा तो इन्वायरमेंट सेक्शन के अब ज़्यादा पार्ट नहीं बचे क्योंकि छोटा सिलेबस है, तो तीन चार, अ, वीडियो और आएंगे और उसके बाद जो है हम लोग शुरू कर देंगे, अ, साइंस सेक्शन जो होमवर्क सीरीज़ के रूप में चलाया जाएगा। तो पंद्रह अगस्त के इस विशेष अवसर पर आप सभी के लिए ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ उम्मीद करता हूं कि आप अपनी पढ़ाई को जारी रखेंगे और आने वाला भविष्य जो है वो आप लोगों का उज्जवल होगा। थोड़ा सा संघर्ष का और कठिन समय तो ज़रूर है, निराशा भी हावी ज़रूर होते हैं, लेकिन इसी निराशा के बीच जो आशा की किरण खोज लेनी है उसी को हम लोग इसमें ढूंढ रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ ढेर सारा प्यार, धन्यवाद EDU TERIA team से जुड़ने के लिए। Thank you.